है कि अब है अब है अब है अब है अब करने वाली थी पर मेरे से फर्स चांस में अब देंगे और देखींगे कैसी वनी तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि यह राखी मैंने कैसी बनाई है अब यह सारा मटेरियल है जो मैं यूज करने वाली हो और यह सब पहल चुका है मुझे पहले यह सब कुछ पहले मुझे ठीक करना पड़ेगा अब सब कुछ सेट अप हो गया है मैंने कुछ थ्रेट्स लिया है पहला दूसरा यह कुछ डेकोरेटिंग के लिए मैंने सामान लिया है उसके आद मैंने हाँ पर थोड़ी अपनी खुद के ली है बीड्स वगरा जो भी है और फिर वह स्टिकरबल थी यह स्टिक नहीं होग इनको मुझे डालना पड़ेगा थागें और यह जो पिछली राखी की ना यह थी वो निकाली और यह ना मैंने येरिंग से निकाली थी और इन में बहुत छोटे-छोटे से बीड्स थे और यह तो अलगी सामान है उसका तो अलगी छोड़ो और यह मेरे पास पुराना वु कर दोंगे ताकि में कोई इजी पड़े तो मैंने ना यह थागे लिए और जो प्रॉक्सेस होता है उन धागों के एकटा करकर यह गोल गोल कुमाना उसका इनको कट कर लेना और एक जगह से नौट टाय कर लेना वही मैंने किया है और इसके बाद मैं इनको अच्छी शेप दोंगी और फिर इसके बाद में इसके उपर जो मेरा डेकोरेटिंग तिंग्स है जो भी है वो सब लगा दोंगी और जैसे कि पुरानी अली रखी इतनी अच्छी नहीं है तो यह वाली मैं ट्राय करूंगी और मैंने जादर से जादर थर यूस करा है ताकि थोड़ा सा बहुत अच्छा लग रहा है और पूरा गोल्डन और सिल्वर थोड़ा सा आ रहा है तो अच्छा लुक दे रहा है तो मुझे बताना आपको कैसी लगी आभी के लिए बाई बाई